नमस्कार दोस्तों, Jassi Tech में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा लॉसेस किस दिन होते हैं? वो होते हैं थर्सडेज को। कई बार मैंने देखा है, कई दोस्त ऐसे हैं जो पूरे का पूरा कैपिटल अपना खत्म कर लेते हैं बृहस्पतिवार वाले दिन, थर्सडे वाले दिन। जबकि बताया जाता है, इतनी बार मैंने ही बताया है कि भाई थर्सडे को अपनी पोजीशंस को बहुत लाइट रखते हैं, पहली चीज। दूसरी चीज, उतने ही कैपिटल से ट्रेड करना होता है निफ्टी, BANKNIFTY में, क्योंकि उस दिन एक्सपायरी होती है, जितना कैपिटल आप लूज करने के लिए पूरे का पूरा तैयार हो, पूरे का पूरा कैपिटल लूज करने के लिए आप तैयार हो, तभी आप ट्रेड करें। तो उसी से आप ट्रेड करें, उससे ज्यादा से आप ट्रेड ना करें। अक्सर मेरे से बोला जाता है और कई लोग कहते हैं hero zero, what is a hero zero trade in BANKNIFTY? तो हीरो जीरो ट्रेड पे आज हम बात करने वाले हैं। सुबह से लेकर दोपहर तक अगर आप शांति रख सकते हैं, प्रॉब्लम क्या है? साइकोलॉजी की प्रॉब्लम है। साइकोलॉजी ये कहती है कि जो बाइंग में होते हैं, जैसे आप कॉल बाय करते हैं, पुट बाइंग करते हैं, आप तो सुबह सवा नौ भी कैसे होते हैं आपके लिए बड़े भारी हो जाते हैं। नौ पंद्रह, नौ सोलह पे तो आप एंट्री कर चुके होते हैं मार्केट में। पर क्या आप ऐसा कर सकते हैं कि आप दो बजे तक एंट्री ही ना करें? पहले अपने आप से प्रश्न कीजिएगा। अगर आपको लगता है कि आप दो बजे तक एंट्री ना करें, तो उसके बाद अब आगे मैं सुनाऊँगा कि क्या, कैसे एंट्री करनी है, कैसे एग्जिट बनेगा और कितना कैपिटल चाहिए आपको। To start with, to start with this strategy you need capital not more than 2500, दो हजार पांच सौ रुपए से ज्यादा कैपिटल बृहस्पतिवार को पैसा नहीं लगाना है इस स्ट्रेटजी में। चलिए जरा एक बार देखते हैं कि हमारा क्या सिचुएशन बनती है। एक बार इस स्ट्रेटजी को मैं आप लोगों के साथ शेयर करने की कोशिश करता हूं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि आपको ये जब करना है तो ये थर्सडे एक्सपायरी वाले दिन के लिए ही है। ये स्ट्रेटजी थर्सडे एक्सपायरी वाले दिन के लिए है। और दूसरी चीज, ये BANKNIFTY की स्ट्रेटजी है। इसको निफ्टी या फिन निफ्टी में कोशिश मत कीजिएगा, चले ना चले उसकी कोई भी, उसका कोई भी ऐसा हमारे पास, मेरे पास जो बैक टेस्टेड रिजल्ट तो नहीं है। तो चलिए BANKNIFTY में इसके टेस्टेड हैं, हम लोगों ने टेस्ट किया है, बैक टेस्ट कर सकते हैं और आपको उसका लाभ भी दिख जाएगा। अब कई लोग क्या होता है, वो कहते हैं कि साहब ठीक है, हम लोग दो बजे तक आराम से बैठे रह सकते हैं, because दो बजे तक, दो सवा दो बजे तक बहुत तखड़ी प्रीमियम मीटिंग हो चुकी होती है और सुबह से लेकर दोपहर तक कई लोग अपना सिर पीट चुके होते हैं, प्रॉफिट नहीं होता। तो अब आपको क्या करना है, जैसे काफी ऐसे हफ्ते भी होते हैं, काफी ऐसे एक्सपायरीज होती हैं जहां पे कोई ज्यादा तकड़ा मूवमेंट भी नहीं होता, पूरा पूरा दिन मूवमेंट नहीं है। क्या उसमें भी एक कामयाब है? किसी हद तक उसमें भी ये कामयाब होगी। अब आपको ये स्ट्रेटेजी करनी कब है, इसका टाइम क्या है, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसका टाइम होगा आपका 2:10 टू 2:15 पीएम, 2:10 से लेकर 2:15 में इसमें आपने एंट्री लेनी है। Time to entry for entry is 2:10 से लेकर 2:15 बजे तक। अब आप कहेंगे कि इसमें कैसे ट्रेड लेना है। आपने एक सीई, एक सीई और एक पीई लेनी है, एक सीई और एक पीई लेनी है। अब आप कहेंगे साहब ये सीई और पीई सेम डे की एक्सपायरी की ही होगी। ऑफ कोर्स ये है कि सेम डे एक्सपायरी की ही सीई और पीई होगी। और सबसे बड़ी बात है सेम स्ट्राइक प्राइस की ही आपको सीई और पीई लेनी है, एक एक लॉट। टू स्टार्ट विद एक एक लॉट, उसके बाद जब आपको स्ट्रेटजी पे काम करना आ जाएगा तो उसके अपने हिसाब से आप बढ़ाते कम कर सकते हैं। चलिए सेम स्ट्राइक प्राइस की अब मान लेते हैं, एक एग्जांपल लेते हैं। Let us से अबाउट दो दस दो पंद्रह पे आपको दिखती है निफ्टी, दिखती है BANKNIFTY माफ कीजिएगा, forty three thousand seven hundred seventy eight पर आपको BANKNIFTY दिखा। तो आपको यहां पर क्या करना है, यहां पर आपको नियरेस्ट स्ट्राइक प्राइस जो आपको दिख रहा है that is the nearest strike price. Nearest strike price जो है आपका वो है नियरेस्ट स्ट्राइक प्राइस 43,800। तो आपको 4300 की ही कॉल, 43,800 की कॉल प्लस 43,800 की ही पुट ले लेनी है। अब आप कहेंगे कि साहब ये क्या हमको दोनों 2500 के अंदर आ जाएंगी? 2500 का मतलब है 100 रुपए, हंड्रेड रुपीज, इन दोनों का प्राइस हंड्रेड रुपीज के अंदर अंदर होना चाहिए। देखिए अगर सवा दो से ढाई बजे के बीच में आप पीछे देख लीजिए, जो भी उस टाइम पे इस ऐसी सिचुएशन में आपका नियरेस्ट स्ट्राइक प्राइस होगा उसमें 100 रुपए के अंदर अंदर ही आ रही होगी। कैसे, आप सुन लीजिए कैसे। इस केस में आपको जैसे 43,800 है तो forty three hundred, forty three eight hundred का आपको कॉल जो मिलेगा वो एक हो सकता है sixty five, sixty, sixty five to seventy rupees में मिलेगा, और जो दूसरा होगा वो आपको मिलेगा लगभग 20 से 30 रुपए के अंदर अंदर।
एक साइड आपको पैंसठ से सत्तर रुपए में और दूसरी बीस से तीस रुपए में आपको मिलती हुई दिखाई देगी। अब आप कहेंगे साहब ये कैसे काम करेगी? अब ढाई बजे से लेकर तीन बजे तक ही ये काम करेगी। तीन पांच इसका आपका exit point at the most maximum आप तीन पांच तक जा सकते हैं। तीन पांच के बाद आपने इसमें नहीं बैठना है। तीन पांच तक आपने इसमें, तीन पांच के बाद आपने इसमें नहीं बैठना है। Maximum three five P M तक आप जा सकते हैं। अब आपको मालूम है कि हमेशा BANKNIFTY की अगर बात करूंगा तो चाहे किसी दिन बहुत बड़ी मूवमेंट नहीं भी आएगी, तब भी ये ढाई बजे के बाद after two thirty, between two thirty and three, between two thirty and three कम से कम भी आपको मालूम है टू थर्टी टू थ्री कम से कम hundred, two hundred, three hundred, four hundred किसी भी पॉइंट्स की एक तेजी या गिरावट आ सकती है। मतलब कम से कम सौ से डेढ़ सौ पॉइंट तो एटलीस्ट hundred to hundred fifty points तो मिनिमम मूवमेंट आती ही है। मिनिमम मूव, अगर वो ऐसा मूवमेंट आता है तो आपको मालूम है आप एक ही साइड पे, एक ही साइड पे आपका जो टोटल है वो डेढ़ सौ से ऊपर भी जा सकता है। तो आपका जो प्राइस होगा वो डेढ़ सौ तक भी जा सकता है। एक साइड पे आपको डेढ़ सौ मिल सकता है, दूसरी साइड हो सकता है तब तक आपकी जीरो भी हो जाए। और आपने टोटल लगाया कितना हुआ है, हंड्रेड रुपीज से ज्यादा आपका लगा नहीं है। कॉस्ट आपकी क्या है, कॉस्ट ऑफ स्ट्रेटेजी आप देख सकते हैं सिक्सटी फाइव टू सेवेंटी एक साइड है, ट्वेंटी टू थर्टी एक साइड पे है। तो अगर सत्तर प्लस तीस करें तो सौ रुपया, सौ पच्चीस से गुणा कर दीजिए two thousand five hundred, twenty five hundred. तो BANKNIFTY में पच्चीस सौ रुपया आपका मैक्सिमम स्ट्रेटजी में लग रहा है। दो बज के दस मिनट से दो बज के पंद्रह मिनट तक आपने एंट्री लेनी है। और दोस्तों ढाई से तीन बजे जब भी ये सौ से ऊपर जाएगा, आपकी अगर मैं ये बात बोलूं इसमें आपको ब्रेक इवन पॉइंट जो है आपका ब्रेक इवन पॉइंट आपका हंड्रेड रुपीज है। कोई भी एक साइड अगर हंड्रेड रुपीज से ऊपर चलने लग जाए तो आप प्रॉफिट में आ जाएंगे। हंड्रेड रुपीज पे नो प्रॉफिट नो लॉस की स्थिति में आप होंगे। तो above hundred, anything above hundred, anything above hundred is your profit. ठीक है जी, anything above hundred is your profit. तो आपको एक चीज तो ये कर सकते हैं कि हंड्रेड से ऊपर जब चला जाए तो एक सौ दस, एक सौ बीस किसी ऐसी जगह पे या तो आप बुक ही कर लें, नहीं तो वहां पर एक stop loss, trailing stop loss लगाते चलें ऊपर के लिए। ये स्ट्रेटजी मैंने, अब आप इसको एक बार screenshot ले सकते हैं या देख सकते हैं ढंग से। ये स्ट्रेटजी मैंने बहुत हफ्ते से इसको टेस्ट किया है और इसको काफी हद तक कामयाब पाया है। अब आप कहेंगे कि क्या ये स्ट्रेटजी के फेल होने का चांस है? बिल्कुल है, फेल होने का चांस है, लेकिन बहुत कम।
कहीं ऐसा हो जाए कि 50 से 60 पॉइंट के अंदर ही मूवमेंट रह जाए, 50 से 60 पॉइंट के अंदर ही मूवमेंट रह जाए, यानी कि 43 अगर 778 के आसपास हमने लिया था तो 43 700 और 800 के बीच में ही मूवमेंट रह जाए तो आपको इसमें दिक्कत आ सकती है। तब आपको इसमें दिक्कत, अच्छी खासी दिक्कत आ सकती है। लेकिन इसमें मैक्सिमम लॉस क्या है आपका, जो आपकी कैपिटल है, और वो क्या है, 2500 रुपए आपने लगाया है, तो उससे ज्यादा का चांस नहीं है। और आप लोगों को मालूम है ये तो हीरो जीरो है, बना देगा तो हीरो बना देगा, नहीं तो जीरो तो आप ऑलरेडी है ही ना। दो लॉट ले रखे हैं, कॉल एक पुट 2500 में, अब और क्या चाहिए आपको। तो अगर ये स्ट्रेटजी अच्छी लगी हो तो लाइक करना तो बनता है, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब इस चैनल को नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आप लोगों ने चैनल को देखा, वीडियो देखा, आप लोगों का सबका बहुत बहुत धन्यवाद और एंजॉय कीजिए। बहुत सारे ऐसे लर्निंग वीडियोस इस चैनल पर हैं, वो भी आप देख सकते हैं। शुक्रिया एंड नमस्कार।